नमस्कार आप देख रहे हैं वीडियो वीजन न्यूज चैनल अमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें शाह जहां ने अपनी पतनी मुम्ताज की याद में ताजमहल बनवा दिया था वहीं उडिसा के एक शक्स ने अपनी पतनी की खुशी के लिए साथ करोड का मंदिर बनवा दिया है उडिसा के जारपूर जिले में बना यह मंदिर ताजमहल की तरह खूब जूरत दिखता है मंदिर बनवाने वाले शक्स का नाम खेतरा वासी लेनका है यह बिजिनिसमेन है इनकी पतनी का नाम बैजियन्ती है बैजियन्ती शंतोशी माता की बहुत बड़ी भगत है उन्होंने अपने पती खेत्रवासी लेनका से इच्छ जिताई थी कि वो शंतोशी माता का मंदिर बनवाना चाहती है मंदीर के बारे में क्या कहूं जितना भी कहूं वो बहुत कम लगेगा आप लोगों को मंदीर मेरे पती ने मेरे लिए बनवाया है बस इसके लिए हम तह दिल से उनक्या सुक्रियादा करते हैं और हम दिल से दुआ करते हैं कि हमारा जो देशबासी है, हमारा गाउबासी है, सब वो मंदिर का देवी का जो है अरधना करे, पुजार्चना करे और सब को माता का आस्रिवाद मिले, सब सुखसांते से रहे. मेरे पती मेरे लिए खाली मंदिर नहीं बन वाया है, मेरे सब जितने भी ग्रामबासी है, सब के लिए ये मंदिर बन वाया है, इसलिए हम उनका जितना भी धन्यवाद करे उतना ही कम पड़ेगा. यह मंदिर दक्षिन भारतिय शैली में बना है, पती पतनी है दरावाद में रहते हैं, बैजनती की इच्छा थी कि उनके गाउं में एक शंतोशी माता का मंदिर बने, उनके पती ने उनकी इच्छा पूरी करने की ठान ली, उन्होंने 2008 में मंदिर निर्मान का काम शुरू क परवादिया, यह मंदिर अब पूरी तरह से बनके त्यार हो गया है। से कारण आया, जिसके वज़े से काम को रोपना पड़ा, आज पी तो वो प्राब्लम जोड़ी था सल हुआ, वो धिरे-धिरे काम कुरा हो और मंदिर का कार्यक्रम, मंदिर का प्रतिष्टा कार्यक्रम सुरू होने जा रहा है, जो भी आप लोगे सामने है। इच्छा मत रखे, पति के साथ पतनी का जो संपत है वो बनाए रखे और आपका जो इच्छा धीरे-धीरा पुरा होता जाएगा। आप अगर कंडिशन करेंगे, मुझे आज हीरा का हार दे दो, आज मेरे लिए ये करो, मुझे सिल्वा लेके जाओ, होटेल लेके जाओ, वो थोड़ी हो पाएगा। पति का हालत समझना चाहिए, उनका जो अंदर का प्यार आपको देखना चाहिए। खाली उपर ओ सोना लिखा कि दिये तो बस वो हो गया, आप वो सरिन में लगा लिए, गले में लगा कि हिरा का हाल चले गए, ओ हो गया। नहीं, उनका जो प्यार आपके लिए क्या उनुमप करते हैं, ओ पहले आप जानो। यह हैं खेतरवासी लेन का, जिन्होंने अपनी वाइफ के लिए मंदिर बनवाया है, इन्हें सुनिये कैसे इन्होंने इस बारे में सोचा। जब 1992 में मेरा साधी हुआ यह गाओं का बेटी से, उस तब तक मेरा मिसेश वो संतोशिमा का भक्त थी। तो साधी के बाद में हम लोग एक निस्वति लिए कि हम एक गाओं का माटी में एक संतोशिमा का छोटा सा मंदिर बनाएंगे। मगर वो छोटा सा मंदिर इतना बड़ा हो जाएगा हम कभी सोचे भी नहीं थे। यह मंदिर अन बना के हम भी खुशे और मेरा मिसेश भी खुशे और वो गाओंवाले भी खुशे त्योंकि वो गाओंवाला का जमीन में इतना बड़ा मंदिर और तपकी गाओं का एरिया में यह कोई सहर नहीं है। गाउं काहरी में इतना बड़ मंदिर आया, इसलिए सब लोग खुशे हैं.